वर्ल्ड कप का ग्रुप स्टेज और एक डू और डाई मैच, करो या मरो का मुकाबला, और इंडिया को सामना करना था पाकिस्तान के सामने। ये तीन चीजें अपने आप में इस मैच को यादगार बनाने के लिए काफी है। पर फिर जब आप इस भज्जी और यूसुफ के बीच झड़प, shoaib akhtar की सचिन की खुली चुनौती और दो सौ सत्तर का नियरली इम्पॉसिबल टारगेट डाल दो तो आपको मिलता है ये अगला मैच, जिसे सचिन, गांगुली, सहवाग और yuvraj आज भी अपने जिंदगी की सबसे यादगार मैचेस में से एक मानते हैं। तो शुरू करते हैं अट्ठाईस फरवरी दो हज़ार तीन से India Vs pakistan match के एक दिन पहले। एक और जहां सरहद के दोनों तरफ लोग दिल थाम के इस मैच का इंतजार कर रहे थे, वहां दोनों टीम्स अपने अपने खेमों में अपनी नर्वसनेस छुपाने लगी हुई थी। अब इंडिया पाकिस्तान मैच अपने आप में ही बड़ी बात है, पर दो हज़ार के पार्लियामेंट के अटैक के बाद इंडिया ने पाकिस्तान के साथ क्रिकेट खेलना बंद कर दिया था और अब जब मैच हो रही थी लोग इसे उस अटैक का बदला ग्राउंड पर लेने की आस लगाए बैठे थे। कई स्टेट्स बैंक्स हॉलीडे डिक्लेयर कर दिया था और जहां पे नहीं था वहां हर कोई सीख लीक लेकर घर बैठने की तैयारी कर रहा था। और इस उबलते तेल में पानी डालने का काम किया shoaib akhtar ने। मैं इस मैच में बड़े नामों को टारगेट करने वाला हूं और जब तक मैं रिदम में हूं मुझे कोई फर्क नहीं पड़ता, सामने सचिन हो या फिर पोंटिंग। अब इसके जवाब में दादा मुस्कुराते हुए कह गए, देखिए स्ट्रेचिंग की शुरुआत मैं नहीं करूंगा, मतलब वो खत्म तो जरूर करेंगे। तो धीरे धीरे इस मैच को वर्ल्ड कप के फाइनल के पहले का फाइनल के रूप में देखा जा रहा था, मोस्टली इसलिए क्योंकि इन दोनों ही टीम का परफॉर्मेंस इतना खराब चल रहा था कि फाइनल तक पहुंचने का कोई चांस ही नहीं बनता है। वेल, इंडिया के लिए वेस्टइंडीज से हार और ओ डी आई में शिकस्त, फिर न्यूजीलैंड के सीरीज में हार, वर्ल्ड कप के वार्म अप मैच में एक साउथ अफ्रीका क्लब टीम के सामने हारना, नीदरलैंड के सामने पचास ओवर तक ना टिक पाना और ऑस्ट्रेलिया के सामने एक सौ पच्चीस रन पर ऑल आउट हो जाना। इस पॉइंट तक क्रिकेट से लेके मीडिया से लेके पब्लिक तक हर कोई इतना भड़क गया था कि सचिन को प्रेस कॉन्फ्रेंस में बुलाकर उनको शांत करना पड़ा। और दूसरी ओर पाकिस्तान चैंपियंस ट्रॉफी में ग्रुप स्टेज में एक्सपेक्ट साउथ अफ्रीका के सामने चार दो से हार और इस वर्ल्ड कप में ऑस्ट्रेलिया और इंग्लैंड दोनों से शिकस्त। तो बेसिकली दो आउट ऑफ फॉर्म टीम इस डेथ ग्रुप में एक डू और डाई मैच खेलने जा रहे थे और बस इस बात का टेंशन सारे इंडियंस प्लेयर के चेहरों पर साफ नजर आ रहा था। प्लेयर्स तो प्लेयर्स, कोच जॉन राइट भी उतने ही नर्वस थे और जहां कहीं भी जाते हर वक्त लोगों को नसीहत देते, डिसिप्लिन से खेलो, कंट्रोल से खेलो, पाकिस्तान खुद ब खुद हार जाएगा। बात यहाँ तक आ गई थी कि दादा ने एक मीटिंग में यहाँ तक कह दिया कि भाई इतना ही टेंशन लोगे ना तो एक दिन हम में से कोई किसी को हार्ट अटैक आ जाएगा। और फाइनली इस माहौल से तंग आकर टीम में हाल ही में ज्वाइन हुए यंगस्टर्स सहवाग और yuvraj भरी मीटिंग में दादा की फिरकी लेने लगे। दादा भी मस्ती मस्ती में बोल गए, आजकल के बच्चों को ना बड़ों की इज्जत करने नहीं आती। दो दिन में पहली बार इंडियन खेमे में हंसी सुनाई दी। यही माहौल अगले ही दिन ब्रेकफास्ट में ही था, जहां सारे प्लेयर्स ग्राउंड में जल्दी पहुंचने के लिए टाइमली ब्रेकफास्ट के लिए पहुंच गए थे। वहां मोहम्मद कैफ एक कोने में जाकर श्रीराम के साथ टेबल टेनिस खेल रहा था और श्रीराम को हराने के बाद उसने नंबर वन लीड किया। सचिन को भी खेलने का दावत दी, पर सचिन उस समय उनका दिमाग कहीं और ही था, क्योंकि जहां बाकी सारे प्लेयर्स की किट कल रात से ही बस में थी, वहां सचिन, दादा, द्रविड़ और सहवाग को अपने रूम में लौटना था अपनी बैट्स को लेने। रात को अपनी बैट्स किट में रखे होने वाले हरभजन सिंह निराश होकर कॉमन लंच के रूप में जाकर बैठे थे। तभी मोहम्मद यूसुफ वसीम अकरम के साथ वहां पर आए और भज्जी की खिल्ली उड़ाने लगे। भज्जी ने इसे मजाक में ही ले लिया और बस जवाब देने लगे, पर फिर बातों बातों में चीजें बढ़ती चली गई और यूसुफ ने भज्जी के मजहब पर कुछ तो कह दिया। बस भज्जी इसके बाद थोड़ी ना किसी का सुनने वाली थी। उन्होंने आवाज बढ़ाकर गाली देना शुरू कर दिया और सामने यूसुफ ने भी वही किया और जल्द ही दोनों अपने हाथ में फॉक्स उठाकर एक दूसरे की ओर बढ़ने लगे और तभी दोनों टीम के सीनियर बीच में आके खड़े हो गए। खींचकर दोनों प्लेयर्स को अपने ड्रेसिंग रूम में लेके चले गए। चीजें गर्म थी, प्लेयर्स की इमोशन सिर पे चढ़ रहे थे, पर इससे सिचुएशन तो नहीं बदलने वाली थी। इंडिया के सामने अब भी एक पहाड़ जैसा स्कोर खड़ा था, उम्मीद ना के बराबर, और कोई तरीका था तो बस सिर्फ एक। दादा के शब्दों में दस ओवर से शांत से खेल के निकालो, विकेट्स बचाओ और फिर आगे का देख लेंगे। दोनों ओपनर्स ठीक यही करने का प्लान से ग्राउंड पर उतरे और उनकी ग्राउंड पर उतरते ही पूरा स्टेडियम शोर से हिल उठा, क्योंकि ओपनिंग करने उतरे थे सचिन, इस टीम के इकलौता आशा के किरण। पर इस बार जिनको देखकर पूरा का पूरा स्टेडियम जाग उठा था, वो खुद पिछले बारह दिनों में सोए नहीं थे। हर रात इसी मैच के सपने, इस पल का ख्याल। पिछले एक साल में वो जहां कहीं भी जाते, एक मार्च मानो वो दिन बेताल की तरह उनकी गर्दन में आके बैठा था और आज आखिरकार वो घड़ी आ ही गई थी। वो अच्छी तरह से जानते थे कि इस मैच को जीतने का पूरा दारोमदार और उनके साथ करोड़ों भारतीयों के आशाएं के किरण उन पर ही है। इसलिए पिछले ओवर में वो सिर नीचे रखकर डिसाइड किया हुआ प्लान फॉलो करते रहे और फिर बॉलिंग दी गई शोएब अख्तर को। शोएब अख्तर का वो स्टेटमेंट उनके कानों तक भी पहुंच गए थे और भले ही उन्होंने आगे जाकर कई लोगों को ये कहा कि मैं शोएब अख्तर को टारगेट करना नहीं चाहता था, पर उन्होंने शोएब के साथ जो किया उसने इस मैच को, इस पल को एक लीजेंड में तब्दील कर दिया। एक लीजेंड जिसका शुरुआत हुई शोएब के सहवाग को स्लेज करने से। अबे ओए चल हुक मार के दिखा, चलना मार के दिखा। अब सहवाग पहले ही हरभजन के इशू के लेकर भड़के हुए थे, उस पर अब जानबूझकर डिफेंसिव खेलना तो झट से सहवाग ने बोल दिया, अबे देख कहा ना दूसरे एंड पे तेरा बाप खड़ा है, उसको जाके बोल हुक मारने को। अब शोएब ने तो ये स्टोरी कई बार डिनाई की है, पर फिर आप इसे कोइंसिडेंट कहे या फिर कुछ और, शोएब की अगली बॉल बाउंड्री थी और वही हुक मारने की चुनौती देते हुए पर सचिन मानो पिछले एक साल के एक्सपेक्टेशन के चंगुल से निकलते हुए बॉल पर झपक बैठे स्क्वायर थर्ड मैन बाउंड्री के बाहर। मुझे आज भी अच्छी तरह से याद है कि टीवी पर वो मैच देखते हुए उस एक शॉट ने उस पूरे मैच का मोमेंटम पूरी तरह से बदल दिया था और शायद इस सब के बीच खड़े हुए शोएब अख्तर भी ये साफ फील कर रहे थे। इसलिए अगला बॉल ठीक लाइन और लेंथ पर और कलाइयों के साथ स्क्वायर लेग के बाहर और फिर आया तीसरा शॉट। वो तीसरा शॉट ऑफ स्टंप के आगे आते हुए बैक लिफ्ट ना फ्लो थ्रू, सिर्फ एक बेसिक सा शॉट और बाउंड्री के बाहर। वो सीन मानो सिर्फ पेंटिंग की तरह लग रहा था। सचिन, शोएब और वो स्टेडियम मानो उस पल में कहीं थम से गए हो। शोएब अख्तर का वो पहला ओवर अठारह रन के लिए चला गया, जिस वजह से उन्हें बाउंड्री से हटा लिया गया। आगे जाकर कई सालों बाद सचिन ने कहा कि मैं सच में वहां अग्रेसिवली खेलने के लिए इरादे से नहीं गया था, सिर्फ दिया हुआ प्लान फॉलो करने वाला था और उस दिन उस ओवर में मुझे आसानी से अर्ली पिकअप करने जम रही थी। एक सौ पचास किलोमीटर प्रति घंटा बॉल मुझे एक सौ तीस किलोमीटर प्रति घंटा लग रही थी। और फिर आई शोएब अख्तर की शॉर्ट बॉल, तो मैंने खुद से कहा कि अगर मारने लायक होगा तो मैं मारूंगा, और बस पांच ओवर में पचास रन मार के रख दिए। दूसरे छोर पर विकेट गिरी ही जा रही थी, पर सचिन मानो अपने ही दुनिया में खेल रहे थे। पवेलियन में बैठे कैप्टन, जिनका प्लान कब का उठा के फेंक दिया गया था, वो हर बॉल से पहले अपने गले के ताबीजों को पकड़ के रखते और सिक्स लगने पर छोटी सी मुस्कान देकर सिर हिलाते। वसीम अकरम को मानो तो विश्वास नहीं हो रहा था कि मेरे साथ भाई ये हो क्या रहा है। इनिंग के पहले जिसे पहाड़ समझा जा रहा था वो सचिन के घर के पिछवाड़े का बगीचा बन के रह गया था। पर फिर किसी बॉलीवुड मूवी की तरह आया ट्विस्ट। सचिन को दर्दनाक क्रैम्प्स होने लगे। वो इतने दर्द में थे कि उन्हें हिलने में भी तकलीफ हो रही थी। इसके बावजूद सचिन दस ओवर तक पिच पर डटे रहे, स्कोर करते रहे, पर फाइनली अपनी सेंचुरी से सिर्फ दो रन दूर उनके शरीर ने जवाब दे दिया और वो आउट हो गए। सचिन का आउट होकर लंगड़ाते हुए पवेलियन में पहुंचना आज भी मुझे स्लो मोशन में होता हुआ याद है, क्योंकि मेरे दादाजी के मुताबिक हम वो मैच हार चुके थे और तब शायद सचिन के दिमाग में यही चीज चल रही थी, जीतने के लिए सिर्फ सौ रन बाकी थे और आधे ओवर बाकी थे। और जब तक सचिन है तब तक मैच है, ये नारा ये टीम सैकड़ों बार प्रूव कर चुकी थी। इससे भी आसान टारगेट के सामने ये टीम पूरी तरह से कोलैप्स कर गई थी, इसलिए मैच खत्म न कर पाने का निराशा उनके चेहरे पर साफ नजर आ रहा था। और ड्रेसिंग रूम में पहुंचे और सबसे दूर रूम के एक कोने में रखे हुए एक स्टूल पर जाके बैठ गए। शरीर पसीने से लथपथ। बैट्समैन अपना परफॉर्म देकर आए तो पूरा ड्रेसिंग रूम तालियों से गूंज उठते, पर उस दिन ड्रेसिंग रूम में सिर्फ सन्नाटा ही सन्नाटा था। हर कोई सचिन की ओर देखे जा रहा था। फाइनली कोच जॉन राइट उठे और सचिन के पास गए, उनकी पीठ थपथपाई। लोग फिर धीरे से जाकर उनके पैड्स निकाले और कप्तान दूर से ही सचिन की आंखों में आंखें डालकर धीरे धीरे से ताली बजाने का एक्शन करने लगे। आगे जो कुछ भी हुआ, सचिन फिर एक बार लोगों के आशाओं पर खरे उतरे थे। जब जरूरत थी तो इस टीम को सचिन के उम्मीदों पर खरा उतरा था। दूसरी ओर द्रविड़ और yuvraj ने दोनों ने बचे हुए निन्यानवे रन को आसानी से निकाल लिए और फाइनली उस ड्रेसिंग में छाया सन्नाटा टूट गया। सारे प्लेयर्स उठ के जीत का जश्न मनाने लगे। दादा भागकर वापस लौटने वाली टीम को स्वागत करने लगे और फिर उनके कहने पर पूरी की पूरी टीम प्रेजेंटेशन सेरेमनी के लिए बाहर आ गई। सचिन पाजी भी बाहर आ गए। उस ग्राउंड में हुआ शोर एक इंडियन क्रिकेट में लीजेंड की गवाही दे रहा था। ड्रेसिंग रूम में वापस पहुंचने पर पूरी इंडियन टीम ने बियर के कप खोले और उनको गाली देने वाले एक्स प्लेयर्स, टर्न्स क्रिटिक्स का नाम ले लेकर कैन को पैरों तले कुचला। शराब ना पीने वाले सहवाग और बांगर को कब तक दूध पिएंगे ये कहकर चिढ़ाया गया। और इन सब के बीच सचिन फिर एक बार एक कोने में जाकर अपनी पत्नी अंजलि को फोन करने लगे, जिन्होंने वो फोन उठाया और खिड़की के बाहर निकालकर सिर्फ पटाखों की आवाज सुनाई। जो लोग एक हफ्ते पहले तक, एक दिन पहले तक, एक इनिंग पहले तक इस टीम को गालियां दिए जा रहे थे, वो अब सड़कों पर उतरकर उनके लंबी उम्र की कामना करने लगे। पाकिस्तान ग्रुप स्टेज में वर्ल्ड कप के बाहर हो गया। वाइस कैप्टन इजामान उल हक ने अगले दिन अपना इस्तीफा दे दिया।
और इस्तीफा देने से मना करने वाले कप्तान वकार मुनुस कुछ ही दिनों में टीम से निकाल दिए गए। उनके साथ कोच, टीम मैनेजर्स, सेलेक्टर्स और इस टीम के साथ प्लेयर्स को भी निकाल दिया गया। निकाले गए प्लेयर्स का नाम वसीम अकरम, सैयद अनवर, शोएब अख्तर और जहां रही अपनी बात, हाँ उस वर्ल्ड कप के फाइनल में पहुंचकर ऑस्ट्रेलिया के सामने हार गए। पर उसके बावजूद भी आज भी सचिन, दादा, द्रविड़ और yuvraj उस गेम को अपने करियर की सबसे यादगार पलों में से एक मानते हैं। वेल उस पल का महत्व बस इसी बात से समझ लें कि मैच जीतने के बाद इंडिया के चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ ने खुद दादा को फोन करके शाबाशी दी थी। तो ये थे उस मैच की कहानी, सेंचुरियन की संघर्ष की कहानी। I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर हाँ तो इस तरह के और वीडियो देखने के लिए वीडियो को लाइक एंड चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। Thanks for watching.